वरिष्ठ वकील सत्यपाल जैन जी हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं। supreme court में हिमाचल के जो छह विधायक हैं, उन बागी विधायक, उनके मामले को लेकर सुनवाई हुई। सर, किस तरह की सुनवाई में जो है बातें रही सर, क्या कुछ जो है निकल कर सामने आया?
जो छह विधायक हैं जिनको अयोग्य घोषित किया था स्पीकर साहब ने, उन्होंने अपनी अयोग्यता को supreme court में चुनौती दी है, जिसकी आज सुनवाई हुई है। सुनवाई के बाद ऑनरेबल supreme court ने स्पीकर को और याचिकाकर्ता को नोटिस जारी किया है। उनको कहा गया है कि वो चार हफ्ते के अंदर हमारी पिटीशन का जवाब दाखिल करें। उसके बाद एक हफ्ते का समय हमको दिया गया है कि हम उसकी रेप्लिकेशन फाइल करें और फिर यह मामला छः मई को टेकअप होगा। ये भी पक्ष, ये भी बात बताई गई supreme court को कि इस दौरान इलेक्शन कमीशन ने तिथियों की घोषणा की है। तो हमने स्पष्ट किया कि इलेक्शन कमीशन ने अभी सिर्फ तिथियों की घोषणा की है और हिमाचल में, पंजाब में और चंडीगढ़ में जो पोलिंग है वो पहली जून को होगी और नॉमिनेशन सात मई से शुरू होंगे, इसलिए हमारे पास सफिशिएंट टाइम है जिससे पहले इसका निर्णय हो सकता है। तो इस विषय पर भी supreme court के क्या इफेक्ट है इलेक्शन कमीशन की तिथियों का, चुनाव का, और ये इन सारे विषयों पर supreme court अब छः मई को सुनवाई करेगा।
बहुत बहुत शुक्रिया सर। आ, तो लॉयर थे हमारे साथ में बात करने के लिए सत्यपाल जैन जी। आ, तमाम मसलों को लेकर janta tv से खास बातचीत कर रहे थे। कैमरामैन संजय के साथ स्पर्श शर्मा, janta tv, दिल्ली।